बड़ी खबर इस वक्त की महिला की हत्याकर शव को दफनाया कमरे में लखनों के टॉंजा चेत्र में हत्याकर दफनाये गए शव को पोलिस ने निकाला बाहर कल गाया भूई 60 वर्षी नसरीन का मिला शव पडोस के रहने वाले कासिम ने अपने ही घर में दफनाया था नसरीन का शव कल परिजनों ने टॉंजा थाने में नसरीन की दर्ज कराई थी गुमशुदकी की रिपोर्ट परिजनों दोरा डोडने के दोरान मिली जानकारी के बाद परिजनों ने कासिम के घर में मिटी खुदी पाय जाने पर जताया शक शक्यादार पर नसरीन के पुत्र रिजवान ने पुलिस को दी सूचना मौके पर पहुची टॉंजा पुलिस ने कासिम के घर का आंगन को खुदवा कर नसरीन का शव को निकलवा कर पोस्ट मौटम के लिए भेजा महीं पुलिस ने आरोपित कासिम को गरफतार कर पोस्ताश की शुरू S.E.P. A.D.C.P. सही तन्य अधिकारी पहुंचे मौके पर मामला इटॉंजर साना शेतर के जुलाहन टोला का बताया चारा है